कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने आज पूर्व प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गणेश गोदियाल के नेतृत्व में Dehradun सचिवालय के मुख्य द्वार पर Uttarakhand राज्य में कोऑपरेटिव बैंक के चतुर्थ श्रेणी पदों की नियुक्ति में हुए घोटाले की जांच की मांग को लेकर धरना प्रदर्शन किया। कार्यक्रम में पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत एवं नवनियुक्त प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष करण माहरा सहित वरिष्ठ कांग्रेस नेता एवं कार्यकर्ता उपस्थित रहे। पूर्व प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष गणेश गोदियाल ने Uttarakhand की भाजपा सरकार पर भ्रष्टाचार में डूबे होने का आरोप लगाते हुए कहा कि Uttarakhand की भाजपा सरकार में भ्रष्टाचार अपने चरम पर है। राज्य कोऑपरेटिव बैंक में चतुर्थ श्रेणी के पदों की भर्ती में हुए भारी भ्रष्टाचार ने सरकार की कलई खोल कर रख दी है। उन्होंने कहा कि इससे पूर्व भी कोऑपरेटिव बैंक में रिक्त पदों पर हुई भर्ती में भारी भ्रष्टाचार को अंजाम देने की नीयत से चयन परीक्षा Uttarakhand के किसी स्थान पर कराने की बजाय नोएडा में आयोजित कर स्थानीय बेरोजगार नौजवानों के हक को मारा गया।
सहकारिता विभाग में पिछले 5 सालों से तमाम चले आ रहे भ्रष्टाचारों के चलते आज तमाम लोगों को, जो वाजिब लोग थे, जो योग्य लोग थे, उनको अपनी नौकरियां न मिलकर ऐसे लोगों को नौकरियों से नवाजा गया जो सत्ता में बैठे हुए लोगों के रिश्तेदार थे। ये नौकरियों के गलत बंदरबांट के खिलाफ आज हमारा पहला प्रदर्शन है और आज इसके बाद हम दोबारा भी करेंगे। मैं अभी इंतज़ार कर रहा हूँ विधानसभा अध्यक्ष जी का, वो मैंने सुना कि असम गई हुई हैं, इसके बाद वो असम से वापस आएंगी, अगला एपिसोड विधानसभा में करेंगे। ये इस प्रदेश में जिस प्रकार से नौकरियों की बंदरबांट की जा रही है और भ्रष्टाचार चरम पर है, एक विपक्षी दल होने के नाते जनता ने 38-40% हमें वोट दिया है और इस उम्मीद के साथ दिया कि हमारी आवाज़ को आप वहाँ तक उठाएं, इसलिए हम जनता की आवाज़ को उठाने यहाँ तक आए हैं, बेरोजगारों की आवाज़ को यहाँ तक उठाने आए हैं, मुख्यमंत्री जी को याद दिलाने आए हैं कि भ्रष्टाचार के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की उनकी बात झूठी साबित हो रही है। माननीय मुख्यमंत्री जी, जब भ्रष्टाचार के संयोजक, भ्रष्टाचार के सूत्रधार स्वयं मंत्री बने रहेंगे तो उस विभाग में भ्रष्टाचार की जांच कैसे होगी? ये प्रश्न मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से पूछने यहाँ सचिवालय के गेट पर आया हूँ।
धन्यवाद देना चाहता हूँ गोदियाल साहब को कि इतना गंभीर मुद्दा जो आज सबसे बड़ी दिक्कत है Uttarakhand की बेरोजगारी की, उसको इन्होंने उठाया है और उसमें हम सब लोग यहाँ कांग्रेसजन उपस्थित हैं। सरकार जिस तरीके से लगातार भ्रष्टाचार के बाद भ्रष्टाचार करते जा रही है और मौन लेके हमारे मौनी बाबा बैठ गए हैं।
धामी जी का एक ही है कि साहब भ्रष्टाचार नहीं होने दूंगा और सामने से जो है मक्खी नहीं निकली जा सकती है। धन सिंह रावत जी के टाइम में पूर्व में भी जो 1000 अधिकारियों की भर्ती हुई थी उसमें बहुत बड़ा घोटाला हुआ था, जिसमें कोरोना के कारण में टाइम पर जब लोग घरों से नहीं निकल सकते थे, एक प्राइवेट कंपनी से नोएडा में परीक्षा ली गई। जिन लोगों को पूर्व में सूचना थी वो वहाँ पहले से उपस्थित थे और उन्हीं की परीक्षा लेके उनको पद में दिया गया। आज जिस पद को सरकार ने ख़त्म समाप्त कर दिया था उसको एक नया नामकरण करके उसको पुनर्जीवित करके अपने लोगों को रेवड़ियाँ बांटने का काम धन सिंह रावत जी ने किया है। और जो मुख्यमंत्री ये कहते हैं कि साहब मैं बिल्कुल निष्पक्ष जांच करा रहा हूँ, वो ये बताएं कि जो व्यक्ति के रहते हुए घोटाला हुआ है उसके पद में रहते हुए कैसे निष्पक्ष जांच हो सकती है। तो मेरा ये मानना है कि पहले धन सिंह रावत जी से इस्तीफा लिया जाना चाहिए, तभी हम किसी निष्पक्ष जांच की बात को समझ सकते हैं, मान सकते हैं।
वहीं पूर्व सीएम हरीश रावत ने कहा कि भ्रष्टाचार मुक्ति का दंभ भरने वाली सरकार की नाक के नीचे कुंभ मेले में कोरोना टेस्टिंग महा घोटाले का मामला जनता के सामने है। वहीं भाजपा सरकार ने इस मामले की जांच को भी ठंडे बस्ते में डाल दिया है। उन्होंने कहा कि कोऑपरेटिव बैंक भर्ती घोटाले सहित कोरोना महामारी में मेडिकल सामग्री, दवाई, वैक्सीन खरीद तथा टेस्टिंग सहित सभी मामलों की सीबीआई से निष्पक्ष जांच करानी चाहिए।
ये गंभीर विषय है और राज्य के लिए बहुत ही चिंताजनक बातें हैं। नौकरी पर, वो भी सरकारी, सहकारी, विभिन्न क्षेत्रों में जो नौकरियां हैं उनमें यदि पैसे दे करके नियुक्तियां हुई हैं तो फिर ये राज्य के लिए बहुत ही घातक है। और ये मुद्दा जिसको गणेश गोदियाल जी ने उठाया है, जिसके लिए हम सब लोग यहाँ पर धरने पर बैठे हैं, ये मुद्दा बड़ा महत्वपूर्ण है। और राज्य सरकार को चाहिए कि वो लोग विधानसभा की एक कमेटी गठित करें इसकी जांच के लिए, या जो है न्यायिक आयोग गठित करें, ताकि इसकी तह में जाकर के दोषियों को दंडित किया जा सके और भविष्य में इस तरीके की घटनाओं की फिर पुनरावृत्ति न हो।
ब्यूरो रिपोर्ट, Samay Sakshya.
बंद करो।